दोस्तो हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है वर्किंग ओन टेक्स्ट पार्ट टू जी हाँ बिलकुल वर्किंग ओन टेक्स्ट इस टॉपिक की वीडियो पहले बन चुकी है जो पार्ट वन की नेम सी थी और उसके अंदर हमने टेक्स के काफी टूल्स जो है वो डिसकस किये थे तो वो दोस्त जो इस वीडियो को देख रहे हैं और इससे जो पहली वीडियो है उनने वाच नहीं की है तो मेरा उनके लिए मश्वरा है कि आप सबसे पहले जाएं और इसका जो वर्किंग ओन टेक्स टॉपिक के ओपर हमारे जो पार्ट वन की वीडियो है उसको पहले जरूर देखें थाके जो प्रिवेस ऑप्शन है वो सारे ऑप्शन उनको क्लियर हो जाएं और जिन दोस्तों ने और जिन स्टूडेंट्स ने प्रॉपर ली पिक्सल लैप को मेरे साथ स्टार्ट की है मेरे चैनल के उपर तो मेरा उनसे एक क्विस्टन है कि आप लोगों ने अगर प्रिवेस जो वर्क आपने किया था जो वर्किंग ऑन टेक्स टॉपिक के पर पार्ट वन हमारी वीडियो थी अगर उसके अंदर आपने तमाम कमांड्स के उपर प्रैक्टिस नहीं की है तो आप इस वीडियो को अभी ना देखें ठीक है पहले उन कमांड्स के उपर अचीजी प्रैक्टिस करें और प्रैक्टिस करने के बाद फिर आगे बढ़िए ठीक है ओके जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो वीडियो को स्टार्ट करने के लिए हमारे पास सबसे पहला कमांड जो है वो है शेडो कमांड ठीक है किसी भी टेक्स को अगर आपने शेडो देना है ठीक है तो आप इस शेडो कमांड का सिंप्ली यूज़ कर सकते हैं आप इसको यहां पर enable कर सकते हैं ठीक है तो हमारे पास background पे अगर आप उस text के background पे अगर आप देखें तो आपके पास एक dark shadow आ चुकी है और इसको भी हमने change करना है ठीक है opacity, opacity से आप उस shadow को जो है वो transparent कर सकते हैं, मतलब उसको dim कर सकते हैं, halka रख सकते हैं या dark रख सकते हैं, ठ blur में खतम करूं, तो देखें आपको shadow जो है वो same बिल्कुल text की तरह नज़र आएगा, सिरफ color का different आपको नज़र आएगा, ठीक है, तो blur आपने जितना रखना है, मतलब कि आपने उस shadow को कितना blur रखना है, ठीक है, offset का क्या मतलब है, गर आपने left पे लेके जाना है, right पे ल ठीक है, इसको हम okay करते हैं, next हमारे पास command है inner shadow, inner shadow में के अगर आपने इसके inside shadow यूज़ करनी है, ठीक है, तो inside आपको shadow नज़र आ रही होगी, blur command की मतलब से अगर मैं इसको use करूं, तो आपको बिल्कुल clear नज़र आ रहा होगा, inside, ठीक है, inner shadow का मतलब क्या है, inside text, command आपके हमारे पास वही है, ठीक है, और आप इसके use कर सकते हैं, और यूज़ करने के बाद आप इसको एक अच्छी सी look जो है, वो आप इसको दे सकते हैं, next command हमारे पास है, emboss, ठीक है, emboss हमारे पास में के, सबसे पहले एक काम करते हैं, मैं यहां से यह दोनों option इसकी उपर close कर दे यहां पर आप देखें, text आपका कुछ 3D form में convert हो चुका है, ठीक है, नीचे आते हैं, इसको change करते हैं, ठीक है, अभी आपको इसकी look जो है, वो proper नजर आ रही होगी, कि यहां पर emboss से हमारा text जो है, वो किस तरह, किस format में change हो चुका है, और इसके अंदर हम यहां से कितनी changes जो है, वो ला सकते हैं, ठीक है, अभी देखें, यह pipe type का एक format जो है, वो एक look जो है, वो हमने अपने text को दे दिये, तो आप अपनी मर्जी से इन option को change करके, इसको एक अची सी look जो है, वो दे सकते हैं, तो emboss से आपका text अबरा हुआ, जो है, वो नजर आता है, ठीक है, इस जो हमारे पास जो square, यहाँ पे rectangle बना हुआ है, और rectangle की corners पे जो भी circle है, उन circle की मदद से आप अपने text को कोई भी shape जो है, वो आप दे सकते हैं, कोई भी angle पे आप उसको इस तरह shape दे सकते हैं, ठीक है, मैं okay करता हूँ, तो मैंने कुछ इस तरह का shape जो है, वो इसको ले दिय rotation, ठीक है, 3D rotation mean के आपने इसको, एक तो हमारे पास normal rotation था, यहाँ से हमने rotation इसको की थी, वो सिर्फ आपको angles, मतलब circle shape में आपने उसको rotate करना होता है, लेकिन यह 3D angles हैं, मतलब x and y, ठीक है, वो थी, sub-artist, ठीक है, इसको बे close करता हूँ, 3D text, enable करें इसको, ठीक है, और यहा यहां पर एक छोटा सा mistake फिर है, कि हम जाके emboss command को burn कर देते हैं, ताकि हमें यहां पर इस option की अच्छे से समझ आए, और इस option का result हमें अच्छे से नजर आई, ठीक है, अभी आप देखें, तो 3D look में change हो चुका है, नीचे आते हैं, अभी मैंने जो 3D इसका बनाया है, उसक X rotation इसको मैं दे रहा हूँ, ठीक है, यहां से Y rotation पर हम जाएंगे, और Z rotation पर हम जाएंगे, ठीक है, इससे यह आपका जो shadow है, यह dark और light होगा, तो यहां पर भी अगर आप देखें, बागी commands हैं, जो आपको नजर आ रहे हैं, कुछ commands को मैं यहां से skip कर रहा हूँ, तो यह detail म पर फिर जब हम किसी भी graphics को design करेंगे, तो उसमें हम properly इसको फिर use करेंगे, ताकि वीडियो अभी बड़ी ना हो, हम यहां पर सिर्फ commands को touch कर रहे हैं, कि कौन सा command क्या काम करता है, ठीक है, इसको मैं cross कर देता हूँ, ओके जी, next हमारे पास command है shadow, बीन के अगर आपने इस text के लिए shadow create कर नहीं हो, तो नीचे आप देखें, bottom पे shadow आचुकी है, और shadow का color भी आप यहां से change कर सकते हैं, opacity से, वहीं कि इसकी opacity अगर आप बढ़ाएंगे, तो dark नजर आएगा, opacity कम करेंगे, तो light नजर आएगा, ठीक है, blur radius, ठीक है, इसमें जो, अगर आप देखें तो यह opacity, उसी तरह तकरीबन काम करते है, opacity की तरह, expand mean कि अगर आपने इसको बढ़ाना है, shadow को, जो space है shadow का, वो अगर आपने बढ़ाना है, तो आप बढ़ा सकते हैं, लेकिन text के नीचे, मतलब जितना text का size होता है, जितनी text की width होती है, और अगर उसी के बराबर आप shadow को रखते है तो वो ज्यादा attractive नजर आता है, ठीक है, उसको हम close करते हैं, last command हमारा जो यहां पे है, वो है reflect, reflect mean कि अगर आपने इसका कुछ इस तरह reflect text बनाना हो, जिस तरह यू समझे कि आपका, अगर next time, मैं अभी से आपको एक idea दे देता हूँ कि अगर आपने water के उपर कोई ऐसा effect बन आएगा, और वो ऐसा नजर आएगा कि आपने यह text water के उपर लिखा हुआ है, या कोई glass आपके पास है, glass के उपर आपने वो text लिखा हुआ है, तो उसका जो auto reflect है, वो तो नहीं बनता, लेकिन आपने यहां से वो उसका object आप यूस कर रहे होते हैं, ऐसी जगों पे, तो उस कि आपको यह सारे text option इसका आपने यूस किया होगा, और अच्छे से यूस करें इसका और अच्छे से practice करें, क्यूंकि मैंने शूर की वीडियो में आपको बताया था कि अगर आपने चोटे से चोटा command भी अगर skip किया, उसको मामूली समझा, तो हो सकता है कि वहीं जो जिस command को जिस option को आप ममूली समझते थे, वो आपको आगे जाके किसी भी graphics को create करने में आपको problem create कर सकता है, ठीक है, मैं आपको दुबारा याद दिला देता हूं कि इस option के अंदर मैंने mask command जो है, वो उसको मैंने skip किया था, और इंशालह मैंने आपको बताया था कि इसके उपर अ video upload हो चुकी है, और आप जाके उसको देख सकते हैं, और इसके लावा हमने तकरीबन text के अंदर सारे commands को जो है, वो अच्छे से discuss किया है, अच्छे से जो है, वो उसको हमने explain कर दिया है, ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही, और part 2 के अंदर हमारा जो text option था, जो text के ज कर दोуска हूँ Part 2 के वीडियो कर दो कर दियू Student